Hi everyone, this is Tarun Khandagare. आज हम करने वाले unboxing किस चीज़ की, वो चीज़ की जिसका हमें बहुत दिनों से इंतजार था। हमारा न्यू माइक आ चुका है। अब आपको क्वालिटी बेहतर मिल रही होगी, इससे अच्छी क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी। तो करते हैं ये चीज़ को अनबॉक्स। कौन सा माइक है देख लेते हैं। ये है यार, देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरीके का माइक है और इसका नाम है maono AU-PM421। ये बहुत ही अच्छा मॉडल मुझे मिला जब मैंने देखा, बहुत सारी रिसर्च करना पड़ा यूट्यूब पे और जगह पे कि लोग कौन सा यूज़ करते थे, क्योंकि मैं तो फर्स्ट टाइम कर रहा था, मुझे नहीं पता कि कौन सा माइक ऑर्डर करना चाहिए, कौन सा माइक अच्छा होता है, तो थोड़ी सी रिसर्च करना पड़ा। उसके बाद मैंने ये माइक प्रीफर किया लेने के लिए कि यार ये माइक बेस्ट हो सकता है लेने के लिए, इसमें हमें बेहतर एक्सपीरियंस मिल रहा होगा ऑडियो का। तो चलिए करते हैं इसको अनबॉक्स, देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हमें मिलती है। ये हमारा माइक है, इसको करते हैं, कहाँ से खुलेगा, इसको खोलते हैं। अब बॉक्स खोलने में मैं एक्सपर्ट बिल्कुल नहीं हूँ, खोलते हैं इसको। अरे यार इसमें कुछ टेप वेप लगा है, चलिए वन मिनट बाद मिलता हूँ। तो बॉक्स हमारा ओपन हो चुका है, देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हमें मिल रही है। तो सबसे पहले मैं आपको ऐसा दिखा देता हूँ इसके अंदर क्या-क्या रखा हुआ है, एक-एक चीज़ें को देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास है यूज़र मैनुअल, ओके, उसको रख देते हैं साइड में, उसको आजकल कोई नहीं पढ़ता है। उसके बाद ये बहुत प्यारी चीज़ है यार, इससे जो है ना साउंड फिल्टर होता है आपका, बहुत ही एक अच्छा साउंड आपको देखने को मिल रहा होगा। ये चीज़ बहुत ही अच्छी होती है, इससे हम बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर रहे होंगे इसका, तो करेंगे इसका भी यूज़, सेटअप करते हैं। ये है हमारे माइक के ऊपर लगाने वाला कवर, जिससे ऑडियो फिल्टर और भी अच्छा हो रहा होगा। और क्या आया है इसके अंदर देख लेते हैं, इसके अंदर हमें क्या मिल रहा है। और ये आपने देखा होगा, ये बहुत लोग यूज़ करते हैं, ये हम टेबल में लगाते हैं और माइक हमारा बिल्कुल यहाँ होता है। आप देखते होंगे बहुत सारे यूट्यूब वीडियोस में इस तरीके के माइक प्रोग्रामर्स लोग यूज़ करते हैं, बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं। तो हम भी आज से वो ट्रेंड की तरफ चलते हैं। और ये आपको मिल जाएगा जिसमें हमारा माइक फिट होगा, और ये उसकी केबल है जिससे हम कनेक्ट करने वाले हैं। और एक बार बता दूं आपको कि इसमें जो है ना टाइप सी केबल नहीं मिलती है। अगर मुझे मेरे मैक से कनेक्ट करना है तो मुझे अलग से पोर्ट खरीदना होगा जो USB connector to type C connector होगा, और फिर जाके मेरे मैक में कनेक्ट होगा। ओके, ये बात आपको पता होना चाहिए। उसके बाद ये आई मेन चीज़ हमारी, ये है मेन चीज़ यार जो हमारा माइक है। मैं आपको पास से दिखा देता हूँ। ये माइक देखो, इसमें एक खासियत यह है कि आपको बिल्कुल जहाँ पे जो नाम लिखा है ना उसके पास से बोलना होगा। अगर आप पीछे साइड से बोलते हो उसके तो आपको साउंड नहीं मिल रहा होगा। ये इतना नॉइस कैंसिलेशन कर देता है, जो सामने से बोलेगा सिर्फ उसकी नॉइस आएगी, अगर कोई पीछे से बोल रहा है तो वो वो कैच नहीं करेगा। बहुत सही क्वालिटी आपको इसमें मिल जाती है। तो इसको मैं सेटअप करने के बाद आपको सुनाता हूँ साउंड कि साउंड इसका कैसे आ रहा है। तो वीडियो को देखते रहिएगा, बताता हूँ आपको, एक सेकेंड रुकना बस। सो, अब जो आवाज़ आप सुन रहे हो वो आ रही है हमारे न्यू माइक्रोफोन से। तो बताइएगा कि ये आवाज़ आपको कैसी लगी। ये आवाज़ और पिछले माइक्रोफोन जो हम यूज़ कर रहे थे बोया का, उसमें क्या डिफरेंस है, ज़्यादा डिफरेंस है या आपको कम लग रहा है डिफरेंस? अब ऑडियो क्वालिटी हमारी कैसी है, अब आपको क्या प्रॉब्लम्स आ रही है, आप बताइएगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, और बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि किस तरीके से हम और इम्प्रूव करें। आप एक चीज़ भूल गए देखना कि हमने कैमरा यूज़ किया है इस वीडियो में। ये वीडियो की क्वालिटी आपको अलग लग रही होगी अदर वीडियोस के कंपैरिजन में। तो बताइएगा कि ये वीडियो की क्वालिटी कैसी लगी आपको, और क्या इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं हम लोग साथ में मिलके, और क्या आपको इम्प्रूवमेंट चाहिए है बताइएगा। और ये वॉइस आपको कैसी लगी ये ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में कि किस तरीके से ये माइक काम कर रहा है। बहुत रिसर्च करने के बाद ये माइक ढूंढा है यार मैंने आप लोगों के लिए, तो बताइएगा डिस्क्रिप्शन में किस तरीके का ये माइक आपको लगा। ठीक है, मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, see ya, have a good day.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping.